दोस्तों, अगर आपने भी अपने घर के आँगन में tulsi ka paudha लगा रखा है और आपका tulsi ka paudha बहुत ही तेजी से सूखना शुरू हो चुका है, उसकी ग्रोथ नहीं हो रही है, वो बिल्कुल मरने वाला है, तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे कि आपका सूखता हुआ tulsi ka paudha दोबारा से हरा भरा और घना हो जाएगा। और इसको सही करने के लिए आपके घर के किचन में ही रखी हुई एक चीज का इस्तेमाल करके मैं आपको पौधे को सही करने का तरीका बताऊंगा। दोस्तों, tulsi ka paudha एक ऐसा पौधा होता है, इसमें कई तरीके की मेडिसिनल वैल्यू पाई जाती है। यदि आपको खांसी जुकाम होता है या फिर कई तरीके की बीमारी होती है तो tulsi के पौधे का काफी इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो tulsi ka paudha पांच प्रकार का होता है, जिसमें Ram Tulsi, Shyam Tulsi, श्वेत विष्णु tulsi, वन tulsi, नींबू tulsi शामिल है। लेकिन घरों में अक्सर आपने देखा होगा Ram Tulsi या फिर Shyam Tulsi के पौधे को ही लगाया जाता है, जिसमें घर पर लगाने के लिए सबसे अच्छी Tulsi Rama को माना जाता है। इसे सभी tulsi के पौधे में पवित्र भी माना जाता है। तो अगर आपके घर में लगा हुआ ये पौधा मुरझा रहा है तो मैं आपको बताता हूँ कैसे आप इसको दोबारा से हरा भरा और घना कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप ये देख सकते हैं, मेरा जो ये tulsi ka paudha है ये ऊपर से तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन नीचे से आप देख सकते हैं ये सूखने लगा है। अब ऐसी क्या गलती मैंने की है जिसकी वजह से सूखने लगा है और मुझे क्या करना चाहिए जिससे कि मेरा सूखता हुआ पौधा दोबारा से हरा भरा और घना हो जाए, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, कुछ लोग करते क्या है, tulsi के पौधे में बेहिसाब पानी डाल देते हैं, जिसकी वजह से आपका tulsi ka paudha एकदम से सूखने लगता है, क्योंकि इसको ज्यादा पानी की जरूरत नहीं होती है। इसके साथ ही आप इसको तेज धूप में मत रखिए और सर्दी आने वाली है तो सर्दियों में भी आपको पौधे को बचा के रखना होगा। इसके साथ ही जितनी टहनियां आपकी सूख रही हैं उन टहनियों को आप काट के अलग कर दीजिए, क्योंकि इन सूखती हुई टहनियों की वजह से आपकी जितनी भी हरी भरी टहनियां हैं वो भी सूखनी शुरू हो जाती हैं। इस तरीके से आपको इसकी छटाई करनी है हल्के फुल्की। जिस जिस भी टहनी में आपके पत्ते नहीं आ रहे हैं, सूख जा रहे हैं, आपको उनको कट कर देना है। इसके बाद मैं आपको एक फंगीसाइड भी बताने वाला हूँ होममेड, जो कि आप घर से ही इस्तेमाल करेंगे अगर अपने पौधे में, तो आपका पौधा एकदम हरा भरा हो जाएगा। तो सबसे पहले हम जितनी भी टहनियां हैं जो सूख रही हैं या फिर सूखी हुई हैं उन सभी को हम कट कर देंगे। लेकिन दोस्तों एक बात का आपको विशेष ध्यान रखना होगा, जब आप इन टहनियों को काट रहे हो तो आप इस बात का भी ध्यान रखें कोई आप हरी टहनी को मत काटिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक टहनी काटी है और ये ग्रीन हो रही है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसे नखून से खुरचा है, ये ग्रीन है। तो सबसे पहले अगर आप किसी मोटी टहनी को काटने जा रहे हैं, आप इस तरीके से देख लीजिए, अगर ये ग्रीन है तो आप इसको ऊपर से ही कट करिए, जहां से ग्रीननेस इसमें आपको नहीं दिखाई दे रही है। तो हम इसी तरीके से जितनी भी टहनियां हैं उन सभी टहनियों को काट देंगे, सूखी वाली को। और सूखी टहनियों को काटने के बाद आपका जो आधा काम है हो चुका है। इसके बाद अब हमें एक काम और करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी टहनियों को कट कर दिया है, जितनी भी सूखी हुई टहनी थी। अब हमारा पौधा बच जाएगा। अब इसके बाद हमें एक काम और करना होगा अपने पौधे की ग्रोथ के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपके tulsi के पौधे पे भी इस तरीके की मंजरी, जिनको आप देख सकते हैं फूल टाइप के आते हैं, इसको आपको कट कर लेना है, क्योंकि अगर आप इसको कट नहीं करेंगे तो इसकी ग्रोथ नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों इसमें जब भी आपके पौधे में आप कोई न्यूट्रिशन देते हैं जैसे कि गोबर की खाद वगैरह, तो ये इसको उगाने में लग जाता है और ये बहुत ज्यादा बढ़ती है। तो आप इनको समय समय पे हटाते रहिए, इनको हटाते रहेंगे तो आपका पौधा हरा भरा घना रहेगा और इसमें नई नई टहनियां भी निकलनी शुरू हो जाएंगी। तो मैं समय समय पे इसको हटाता रहता हूँ, इसीलिए मेरा पौधा बचा हुआ है। सर्दियों में आप विशेष तौर से इसका ध्यान रखें, आप इसको कोहरे से बचाएं। तो चलिए मैं फटाफट से इन सभी को आपको कट करके दिखा देता हूँ। इसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ आपको अपने इस पौधे में क्या चीज डालनी है जिससे कि आपका पौधा फिर से हरा भरा और घना हो जाएगा। यहाँ पर अब आपको क्या करना है, एक काम करना है आपको मिट्टी में, अपनी मिट्टी में आपको गुड़ाई करना है गमले की। तो यहाँ पर हम गमले की मिट्टी में इस तरीके से किसी भी आपके पास जो भी चीज हो उससे आप इस तरीके से हल्के हल्के गुड़ाई करें। लेकिन दोस्तों याद रखें इसमें आप ज्यादा गहरी गुड़ाई ना करें क्योंकि इसकी जो रूट होती है वो डैमेज होने का खतरा रहता है। आप ऊपर की लगभग आधा आधा इंची की मिट्टी हटा दीजिए और जैसे कि इसकी हल्की सी रूट दिखाई देने लगे इसके बाद आपको लेनी है हल्दी। हल्दी पाउडर लेना है आपको और अपनी मिट्टी में डाल देना है क्योंकि दोस्तों हल्दी पाउडर बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है किसी भी पौधे के लिए। हल्दी पाउडर का अगर आप इस्तेमाल करते हैं हल्दी पाउडर का तो ये पौधे को आपके कीटनाशक की तरह ये काम करता है और इसके साथ ही आपके जो मिट्टी में जितने भी कीड़े कीड़े होते हैं उनसे ये बचाता है और इसके साथ ही इसमें कई तरीके के एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती है जो कि छोटे छोटे पौधों को कीड़ों और बीमारियों से बचाता है। तो आप आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, इसके कुछ दिनों बाद ही देखेंगे आपका जो पौधा है दोबारा से हरा भरा और घना होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों बस आप अपने तुलसी के पौधे में यही फ्री का काम करिए और आपका पौधा दोबारा से हरा भरा और घना हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कॉमेंट्स करके जरूर बताएं।